Welcome students, second video में आपका स्वागत है। फर्स्ट वीडियो में हमने linear equation in one variable के बारे में पढ़ा था और उस उनसे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम सॉल्व की थी। उसी से आगे हम इस वीडियो में पढ़ते हैं। क्वेश्चन है t upon five equal to ten, इसे हमें सॉल्व करना है। पिछले क्वेश्चन में हमने पढ़ा था कि मल्टीप्लाई में वह नंबर था तो हमने डिवाइड किया था, यहाँ हमारे पास में डिवाइड में नंबर आया है तो हम इसमें मल्टीप्लाई बोथ साइड करेंगे। Multiplying both side by five, t upon five into five equal to ten into five. Five से फाइव कैंसिल हो जाएगा एल एच एस में तो टी बचेगा और टेन और फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी आएगा। टी की वैल्यू फिफ्टी आई है। अब इसे हम चेक करेंगे। चेक करते हैं, एल एच एस लेते हैं टी अपॉन फाइव, टी के प्लेस पर टी की वैल्यू पुट करते हैं फिफ्टी, तो आता है फिफ्टी अपॉन फाइव। फिफ्टी को फाइव से डिवाइड करते हैं टेन आता है, जो कि आर एच एस के इक्वल है। Hence t equal to fifty is the solution. Next problem है हमारे पास में two x upon three equal to eighteen. अब यहाँ पर x के साथ में मल्टीप्लाई में टू अपॉन थ्री है तो हम बोथ साइड इसके रेसिप्रोकल का मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब थ्री अपॉन टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। Multiplying both side by three upon two, two x upon three into three upon two equal to eighteen into three upon two. L H S में टू से टू डिवाइड कर देंगे और थ्री से थ्री, तो एल एच एस में ओनली एक्स बचेगा। आर एच एस में एटीन को टू से डिवाइड करते हैं, टू नाइन जा एटीन होता है, नाइन बचेंगे, नाइन इंटू थ्री और x equal to nine three जा twenty seven, therefore x equal to twenty seven. अब इस आंसर को हम चेक करते हैं जैसा कि हर सम में कर रहे हैं। एल एच एस लेते हैं two x upon three, x के प्लेस पर एक्स की वैल्यू जो हमने फाइंड की थी अभी हमने ट्वेंटी सेवन पुट करते हैं, two into twenty seven upon three, twenty seven को थ्री से डिवाइड करते हैं नाइन आता है, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन और नाइन और टू का मल्टीप्लाई करते हैं एटीन आता है। Hence x equal to twenty seven is the solution. Next question, one point six equal to y upon one point five. यहाँ पर वन पॉइंट फाइव डिवाइड में है इसलिए बोथ साइड हमें वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा। Multiplying both sides by one point five, one point five six into one point five equal to y upon one point five into one point five. R H S में वन पॉइंट फाइव से वन पॉइंट फाइव को कैंसिल करेंगे, आर एच एस में y बचेगा। एल एच एस में सिक्सटीन और फिफ्टीन का मल्टीप्लाई करते हैं टू फोर्टी आता है और डेसिमल के बाद में टू डिजिट है इसलिए हम टू डिजिट छोड़ के डेसिमल लगाते हैं तो टू पॉइंट फोर ये बचेगा हमारे पास में, y equal to two point four यह आंसर है। अब इसे हम चेक करेंगे। चेक करने के लिए यहाँ हमें आर एच एस लेना होगा। अब तक के सम में हमने एल एच एस लिया था क्योंकि वेरिएबल वहाँ एल एच एस में था, यहाँ आर एच एस में वेरिएबल है इसलिए हमने आर एच एस लिया y upon one point five.
Y की वैल्यू पुट करेंगे हम 2.4 अपॉन 1.5। अब डेसिमल से डेसिमल कैंसिल हो जाएगा, 3 की टेबल में दोनों आते हैं इसलिए 3 से डिवाइड करेंगे, 3 5 जा एंड 3 8 जा 24, तो 8 अपॉन 5 आया है। 8 को 5 से डिवाइड करेंगे 1.6 आएगा जो कि एल एच एस के इक्वल है। Hence y equal to 2.4 is the solution. Next question है seven x minus nine equal to sixteen. अब यहाँ माइनस नाइन आ गया है, हमें बोथ साइड प्लस नाइन करना होगा जैसा कि पिछले कुछ सम्स में हमने किया था। Adding nine on both sides, seven x minus nine plus nine equal to sixteen plus nine. L H S में plus nine minus nine zero हो जाएगा, ओनली सेवन एक्स बचेंगे, इक्वल टू आर एच एस में सिक्सटीन और नाइन को ऐड करते तो क्या आता है ट्वेंटी फाइव, इसलिए हम वहां ट्वेंटी फाइव लिखेंगे। अब dividing both sides by seven, क्यों किया हमने ऐसा? क्योंकि x के मल्टीप्लाई में सेवन है इसलिए हम सेवन से डिवाइड कर रहे हैं both side. Seven x upon seven equal to twenty five upon seven, seven से सेवन डिवाइड करेंगे एल एच एस में तो x बचेगा और आर एच एस में ट्वेंटी फाइव अपान सेवन ऐसा ही रहेगा। ये आंसर आया है। अब इसे हम चेक करते हैं। एल एच एस लेते हैं सेवन एक्स माइनस नाइन, यहाँ पर x की वैल्यू पुट करेंगे हम जो ट्वेंटी फाइव अपॉन सेवन हम लाए थे, seven into twenty five upon seven minus nine, seven से सेवन को हम डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव बचेगा, यह आएगा twenty five minus nine, twenty five में से नाइन को माइनस करेंगे तो क्या आएगा सिक्सटीन, जो कि आर एच एस के इक्वल है। Hence x, x equal to 25 upon 7 is the solution. Next question है हमारे पास में 17 plus six p equal to nine. यहाँ हमको क्या करना होगा, 17 प्लस में है तो माइनस करेंगे 17 both side, subtracting 17 both side, तो आएगा 17 plus six p minus 17 equal to nine minus 17। 17 17 minus करेंगे जीरो आएगा तो सिक्स पी बचेगा एल एच एस में। आर एच एस में नाइन माइनस सेवनटीन माइनस के एट बचेंगे, क्यों कि माइनस वाला नंबर बड़ा है इसलिए माइनस में बचेंगे। अब यहाँ सिक्स मल्टीप्लाई में आ रहा है तो डिवाइड करना होगा हमें, इसलिए dividing both sides by six, six p upon six equal to minus eight upon six, six से सिक्स डिवाइड कर देंगे हम, और यहाँ एट और सिक्स को टू की टेबल से डिवाइड करेंगे, टू फोर जा एट एंड टू थ्री जा सिक्स, इसलिए p इक्वल टू आ रहा है माइनस के फोर अपॉन थ्री। अब इसको चेक करते हैं हम, एल एच एस लेते हैं seventeen plus six p, p की वैल्यू क्या फाइंड की थी हमने माइनस फोर अपॉन थ्री, वो हम यहाँ पुट करेंगे तो seventeen plus six into minus four upon three, seventeen minus three से सिक्स को डिवाइड किया टू आया, टू का माइनस फोर में मल्टीप्लाई करेंगे तो टू फोर जा एट प्लस माइनस माइनस, तो seventeen minus eight equal to nine, जो कि आर एच एस के इक्वल है। Hence p equal to minus four upon three is the solution.
होमवर्क में आपको करना है, इसी टाइप के जितने भी सम करना है, एक सम में देता हूं और आप आपके हिसाब से बना के भी कर सकते हैं। बहुत सरल सवाल है ये। Fourteen minus fourteen y minus eight equal to thirteen, इसे हमें इसमें y की वैल्यू फाइंड करना है और उस आंसर को चेक भी करना है। Thank you.